So hi guys, this is er great, welcome back to the channel. पिछले दो एपिसोड्स में हमने देखा इस Digital Clock को कैसे बनाते हैं। पार्ट वन में बनाया हमने इस सेवन सेगमेंट के डिजिटल डिस्प्ले को और पार्ट टू में हम लोगों ने Arduino Uno में कोड को अपलोड किया और इस Digital Clock में मैंने Arduino Uno के जगह पे इस सर्किट को यूज किया था। और गाइस इसी सर्किट को मैं इस वीडियो में आप लोगों को बनाने बताऊंगा। सो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस वाले Circuit Board को बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रहा हूँ फाइव बाय थ्री सेंटीमीटर का एक जीरो पी सी बी। इस Circuit Board में लगेगी अट्ठाईस पिन की आई सी, इसीलिए मैं अट्ठाईस पिन के आई सी बेस को इसमें मैं लगा रहा हूं। यहां पर इन सारे कंपोनेंट्स को मैं म्यूजिक के साथ में अरेंज कर लेता हूं। उसके बाद से मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि किस प्रकार से मैंने वायर्स को सोल्डर किया। तो ये Circuit Board अब हमारा बनके कंप्लीट हो चुका है और कुछ इस प्रकार से मैंने इसमें से वायर्स को निकाला है और फीमेल हेडर को भी कनेक्ट किया हुआ है इस Circuit Board में। तो अब आइए गाइस एनिमेशन की मदद से हम देख लेते हैं कि किस प्रकार से मैंने इस Circuit Board में वायर्स को कनेक्ट किया हुआ है। तो ये रही हमारी आई सी एटमेगा एट ये, जिसमें टोटल अट्ठाईस पिन्स होते हैं। अब यहाँ पर देखिए आई सी के पिन नंबर एट और बाईस को एक साथ कनेक्ट कर देना है, यानी कि इन दोनों पिन्स को हमें शॉर्ट कर देना है एक वायर को लेकर के, ये हमारा ग्राउंड का वायर बन जाएगा। उसके बाद से हमें कनेक्ट करना है पिन नंबर सेवन से ट्वेंटी को, ये हो जाएगा हमारा वी सी सी। वी सी सी मतलब कि जो इनपुट पावर सप्लाई होगा पांच वोल्ट का, वो इसी में से इनपुट जाएगा। उसके बाद अब हमें पिन नंबर नाइन और टेन में क्रिस्टल को कनेक्ट करना है। गाइज यहाँ पर क्रिस्टल का पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता है तो किसी साइड से भी आप कनेक्ट कर सकते हो। और गाइज अब हमें यहाँ पर ट्वेंटी टू पी एफ को सीरीज में कुछ इस तरह से लगाना है दोनों पी एफ को, और दोनों पी एफ को क्रिस्टल में लगाने के बाद जो दूसरा एंड है उन दोनों को हमें एक साथ कनेक्ट कर देना है और एक साथ कनेक्ट करने के बाद इसे कनेक्ट कर देना है आई सी के पिन नंबर एट से, क्योंकि यह ग्राउंड है। उसके बाद अब आइए देख लेते हैं कि सेगमेंट्स के वायर को और एनोड्स के वायर को कहां कहां पे कनेक्ट करना है। तो अब यहाँ पर देखिए गाइज आई सी के पिन नंबर फोर पे हमें कनेक्ट करना है डिजिटल डिस्प्ले के सेगमेंट जी के वायर को। उसके बाद जो आई सी का पिन नंबर फाइव है उसमें हमें कनेक्ट करना है डिजिटल डिस्प्ले के एफ सेगमेंट के वायर को, और आई सी के पिन नंबर सिक्स में हमें कनेक्ट करना है डिजिटल डिस्प्ले के सेगमेंट ई को। उसी प्रकार से हमें आई सी के पिन नंबर इलेवन को कनेक्ट करना है डिजिटल डिस्प्ले के सेगमेंट डी से, आई सी के पिन नंबर ट्वेल्व को कनेक्ट करना है डिजिटल डिस्प्ले के सेगमेंट सी से, आई सी के पिन नंबर थर्टीन को कनेक्ट करना है डिजिटल डिस्प्ले के सेगमेंट बी से, और लास्ट हमें आई सी के पिन नंबर फोर्टीन को कनेक्ट करना है डिजिटल डिस्प्ले के सेगमेंट ए के साथ। और नेक्स्ट अब हमें डॉट एल ई डी के नेगेटिव को कनेक्ट कर देना है ग्राउंड से, और उसका जो पॉजिटिव है उसे कनेक्ट करना है आई सी के पिन नंबर फिफ्टीन से। उसके बाद डिजिटल डिस्प्ले का जो एनोड वायर्स है वो टोटल चार है, तो उसमें से जो ओवर वन का वायर है उसे हमें कनेक्ट करना है आई सी के पिन नंबर सिक्सटीन से।
और ओवर टू के वायर को कनेक्ट करना है आई सी के पिन नंबर सेवनटीन से, और मिनट वन का जो एनोड वाला वायर है उसे हमें कनेक्ट करना है आई सी के पिन नंबर एटीन से। और कुछ इसी प्रकार से गाइस जो मिनट टू का वायर है वो हमें कनेक्ट करना है आई सी के पिन नंबर नाइनटीन से। तो ये सारे डिजिटल डिस्प्ले के वायर्स आई सी में इस प्रकार से हमें कनेक्शन कर लेने के बाद चलिए अब इसमें हम स्विच को कनेक्ट करना सीखेंगे। तो ये देखिए हमारा तीन स्विच ये है, पहला है एडजस्ट का, दूसरा है मिनट का और तीसरा है ओवर का। तो सबसे पहले हमें इन तीनों स्विच के एक एक वायर को हमें कनेक्ट कर देना है और इसे कनेक्ट कर देना है ग्राउंड वाले पिन से। तो गाइस ग्राउंड वाला पिन हमारा बाईस है, तो इस वाले वायर को डायरेक्ट हम बाईस वाले पिन से कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद तीनों स्विच के जो एक एक वायर बच जाते हैं उसमें से एडजस्ट वाले वायर को हम कनेक्ट करेंगे आई सी के पिन नंबर तेईस से, नेक्स्ट मिनट वाले वायर को कनेक्ट करेंगे आई सी के पिन नंबर चौबीस से, और लास्ट में ओवर के स्विच वाले वायर को कनेक्ट करेंगे आई सी के पिन नंबर पच्चीस पे। तो कुछ इस प्रकार से हमारा स्विच से लेकर डिस्प्ले बोर्ड का वायरिंग्स कंप्लीट हो जाता है। डिस्प्ले बोर्ड के वायरिंग्स को कंप्लीट करने के लिए मैं मेल और फीमेल हेडर का यूज करता हूं और इसमें मैं डायरेक्ट कनेक्ट करने बता दिया हूं। तो गाइस कुछ इस प्रकार से फाइनली कंप्लीट हो जाता है हमारा इसका वायरिंग्स इस सर्किट बोर्ड का, और कुछ इस प्रकार से आप भी कनेक्ट करके इस सर्किट बोर्ड को बना सकते हो। तो गाइस उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल हुई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Keep watching more videos on E R great YouTube channel.